आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों पहले तो मैं माफी मांगना चाहूंगा। एक्चुअली क्या हुआ कि ये लेक्चर मैंने जैसे ही खबर आई थी तुरंत बना दिया था, अपलोड कल हुआ था, है ना। तो जो कंटेंट राइटर है हमारी, उन्होंने क्योंकि उस समय जो आर्टिकल्स आए थे उसमें एडिमा दिखा रहा था, बट अभी हमको ये पता चला है, इनफैक्ट कल मैंने जब देखा, मैं रिसर्च कर रहा था, तो मुझे पता चला कि जो Suhani Bhatnagar हैं उनको डर्मेटोसाइटिस था। तो क्या होता है ये, हम इसकी बात करेंगे। एडिमा नहीं था, है ना। एडिमा की कल मैंने बात की थी, चलो कोई बात नहीं, एडिमा में, एडिमा के बारे में कम से कम आपको पता चल गया। पर आज हम बात करेंगे दोस्तों डर्मेटोसाइटिस की। ये ये एक खतरनाक कंडीशन है, क्रॉनिक कंडीशन है, ये रेयर है, बहुत ज्यादा ये नहीं देखा गया है। जो औरतें हैं वो पुरुषों की तुलना में दो गुना ज्यादा उनको होने की संभावनाएं हैं। तो बात करेंगे। बाकी सुपर एक्सप्रेशन का हमारा कोर्स चल ही रहा है, अपने इमोशंस को काबू करिए, सिर्फ तीन सौ रुपए में, बाय साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मयूरिका दास। तो एक्चुअली इनके पेरेंट्स ने ये बात बताई है, Suhani Bhatnagar के माँ बाप ने ये बात बताई है कि आखिरकार उनको क्या दिक्कत थी। और ये बताई है कि मतलब अपने कॉलेज में बहुत ही ब्रिलियंट, शानदार, और इन्होंने जो बेबी बबीता फोगाट जो Dangal मूवी आई थी उसमें रोल प्ले किया था, मास कम्युनिकेशन और जर्नलिज्म कर रही थी, पर इनको हुआ डर्मेटोमायोसिटिस। तो अब ये जो है, ये जो अगर आईटीआईएस किसी भी बीमारी के आखिरी में अगर आप ये देखते हैं तो इसका मतलब है इंफ्लेमेशन प्रॉब्लम, तो ये डेंजरस होता है। डर्मा मतलब होता है स्किन, ठीक है, डर्मा मतलब होता है स्किन, ठीक है। मायो मतलब होता है आपका मसल, इसका मतलब होता है स्किन, मायो मतलब होता है मसल, और इसका मतलब होता है आपका इंफ्लेमेशन। तो यानी कि स्किन मसल इंफ्लेमेशन, तो डेफिनेशन अपने आप ही क्लियर हो गई, ठीक है। तो आप इनके पिताजी की बात करें तो बहुत ही रेयर, मैंने बताया ना कि जैसे कुछ, जैसे जो ऑटो इम्यून डिजीज होते हैं ना, ये एक ऑटो इम्यून डिजीज है। अब ऑटो इम्यून डिजीज क्या है कि जब आपका शरीर आपको ही खत्म करने लगता है, आप समझ रहे हो भाई, आमतौर पे हमारी एंटीबॉडीज बीमारियों से लड़ती है, बट यहां पे आपका इम्यून सिस्टम आपको ही खत्म, आपके आपके टिश्यूज को अटैक करने लगता है। ये सबसे खतरनाक सिचुएशन है। आपने फौजियों को बेटा जा बेटा लड़ ले, लेकिन फौजी जो है वो आपके घर को ही तबाह करने लगेंगे, आपके देश को ही तबाह करने लगेंगे, ऐसी सिचुएशन आ जाती है। तो इसमें बचना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है, है ना। और सबसे बड़ी दिक्कत यह है डर्मेटोमायोसिटिस में कि इस, ये होता क्यों है, ज्यादातर ऑटो इम्यून डिजीज क्यों होता है, इसका अभी तक कारण पता नहीं चला। तो इसका भी अभी तक कारण पता हमको नहीं है कि आखिरकार why this happens.
बट हाँ, इसमें सिम्टम्स हैं, कभी-कभी ये सिम्टम्स देर में आते हैं और कभी-कभी एकदम से आने लगते हैं, तो इग्नोर ना करें। अगर ऐसा है तो आप जरूर जो है वो डॉक्टर को दिखाएं। तो इनके पिताजी बताते हैं कि ये दो महीने पहले तकरीबन हमने आइडेंटिफाई किया था, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, ये कॉलेज में जा रही थी, भाई वहां पे वन ऑफ द टॉपर्स में से एक थी, बहुत ही ब्रिलियंट थी पढ़ने में, और ये अपना करियर रिवाइव करना चाह रही थी। एक बार पढ़ाई पूरी करने के बाद जर्नलिज्म मास कॉम इन्होंने किया, उसके बाद जो है हम अपना करियर रिवाइव करेंगे, बट इनको ये जो है वो बीमारी हो गई, ठीक है। तो इनको जो हाथ में स्वेलिंग, आमतौर पे आपकी स्किन का कलर चेंज होने लगता है, आपकी स्किन जो है वो डार्क होने लगती है। एक और चीज मैं बोलना चाहूंगा, देखो कभी-कभी ना मैं क्या होता है कि फ्लो फ्लो में कुछ चीजें बोल देता हूं, ठीक है, तो क्योंकि इतने सारे लेक्चर्स करने होते हैं, तो एक कल मैंने चीज बोली थी प्रोटीन को लेके, प्रोटीन जितना हो सके, ये मैंने फ्लो में बोल दिया था। बाद में एक डॉक्टर साहब ने कमेंट किया था और जो बहुत ही अच्छा कमेंट था, बहुत ही सही कमेंट था, मैंने उसको हाईलाइट भी किया है। तो बिल्कुल सही है कि प्रोटीन बहुत ज्यादा जरूरी है, आपको प्रोटीन लेना है, बट जितना हो सके प्रोटीन ना ले। मैं भी अपने आप को करेक्ट करना चाहूंगा, प्रोटीन आप अपनी हिसाब से लें, न्यूट्रिशन से, न्यूट्रिशनिस्ट से कंसल्ट करें और अपनी बॉडी के हिसाब से लें, बट हाँ प्रोटीन बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, स्पेशली वेट लॉस जब आप कर रहे हो, मसल बिल्डिंग कर रहे हैं। तो यहां पे इनको स्वेलिंग हाथों में देखने को मिली, दो महीने पहले की बात है, एकदम से, और उसके बाद ये स्वेलिंग जो है वो बाकी पार्ट्स ऑफ द बॉडी में स्प्रेड हो गई। तो अगर आपकी बॉडी में कहीं स्वेलिंग एकदम से हो, पूरी बॉडी में हो जाए, आपके स्किन का कलर जो है वो वॉयलेट हो जाए, बैगनी हो जाए, या फिर आपको वो स्किन का कलर गोरा है एकदम से वो चेंज होने लगे, तो इट बिकम्स क्वाइट डेंजरस, ठीक है ना। तुरंत जो है वो डॉक्टर को दिखाएं, अपना मेडिकल एग्जामिनेशन करवाएं। तो माइनर इंफेक्शन था, बता रहे हैं कि हॉस्पिटल में इसमें स्टेरॉइड दिए जाते हैं, है ना, आपको दवाइयां दी जाती हैं। अब ये दवाइयां जो होती हैं ये इनको रिएक्ट कर गई, तो ये जो इंफेक्शन था, एक माइनर इंफेक्शन था हॉस्पिटल में, जिसकी वजह से फ्लूइड एक्यूमुलेशन हो गया। अच्छा, यही फ्लूइड एक्यूमुलेशन को हमको लगा ये एडिमा है, है ना, क्योंकि ये एडिमा की वजह से ही होता है बेसिकली। लेकिन दोस्तों अब ये नहीं रहा, ठीक है। तो अभी मैंने जब देखा तो ये डर्मेटोमायोसाइटिस था इनको। तो वेंटिलेशन दिया गया, ऑक्सीजन लेवल भाई वेंटिलेटर पे कब रखा जाता है, जब आपके ऑक्सीजन दिमाग तक नहीं, मतलब आपकी बॉडी जो है, मतलब बहुत क्रिटिकल कंडीशन में आपको वेंटिलेटर पे रखा जाता है, लेकिन आपके ऑक्सीजन लेवल जो है वो लगातार ड्रॉप होने लगे, ठीक है। तो ये बहुत ही ज्यादा दुखद था। और इम्यून सिस्टम इंपैक्ट हुआ, क्यों? स्टेरॉइड्स के कारण, दवाइयां जो दी गई थी उसके कारण। अब सब कुछ ठीक था, लेकिन लगातार जो है वो इनकी कंडीशन खराब होती गई और अनफॉर्चुनेटली इनका देहांत हो गया। तो भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। और उन्होंने बोला कि देखिए, ये चाहती थी कि ग्रेजुएशन के बाद अपना करियर रिवाइव करे, एक्टिंग में आना चाहती थी दोबारा से, बट ऐसा नहीं हो पाया। ये जर्नलिज्म पढ़ रही थी और बहुत ही जबरदस्त स्टूडेंट थी ये, ठीक है ना। ये लास्ट सेमेस्टर की टॉपर थी ये, इन्होंने टॉप किया था, एक बहुत ही जबरदस्त करियर था, बट अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हो पाया। तो दुखद है ये काफी ज्यादा।
ऐसा नहीं होना चाहिए। तो अब क्या होता है डर्मेटोमायोसिटिस, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि वो कंडीशन है जिसमें वही आपकी मसल और आपकी स्किन, स्किन आपकी क्या होगी, स्किन आपकी चेंज होने लगेगी, मसल में इंफ्लेमेशन हो जाएगा, ठीक है ना, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है, डेथ भी हो सकती है, ठीक है ना। तो इंफ्लेमेटरी मायोपैथी जो है, there are category of disorders, जिसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम जो है ना वो आपके टिश्यू को ही खत्म करने लगता है, ऑटो इम्यून डिजीज, ठीक है। आपका इम्यून सिस्टम बचाता है आपको, लेकिन वो इस केस में आपके सेल्स को ही खत्म करने लगेगा, है ना। ये चीज है। क्यों हुआ ये, डॉक्टर श्वेता बताती हैं। भाई देखो, एग्जैक्ट कॉज हमको अभी तक नहीं पता है कि आखिरकार ये होता क्यों है, इस पर रिसर्च चल रही है। हम अपनी बॉडी को, जैसे हम अपने यूनिवर्स को बहुत कम समझे हैं ना, वैसे हम अपनी बॉडी को भी बहुत कम समझे हैं। बॉडी को हम लगातार समझते जा रहे हैं, बॉडी ही आपका एक पूरा यूनिवर्स है। अब ठीक है, ठीक है ना। अब हो सकता है कि वायरल इंफेक्शन हो, किसी भाई आपकी बॉडी पे या मसल पे कोई वायरस घुस गया हो, इंफेक्शन हो गया हो, उसकी वजह से आपको हो सकता है। साथ ही साथ यहां पे इम्यून सिस्टम की वजह से भी दिक्कत होती है। कई बार क्या होता है कि जब आपकी बॉडी जो है ऑटो एंटीबॉडीज, मतलब वही मतलब बताएं कि जब आपके टिश्यूज को से जो आपका इम्यून सिस्टम वो अटैक करने लगता है, उसकी वजह से दिक्कत होती है। बैक्टीरियल इंफेक्शन से भी आपको यह बीमारी हो सकती है, आपको वैक्सीनेशन से भी ये बीमारी हो सकती है, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी हो सकते हैं, पॉल्यूटेंट्स भी हो सकते हैं, बट ये सबको नहीं होती, ये काफी कम लोगों को होती है, रेयर डिजीज है ये। ड्रग्स जैसे स्टैटिन्स की वजह से भी जो कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल मैंने आपको इस पर बहुत शानदार लेक्चर लिया था अभी, पता नहीं आपने देखा कि नहीं देखा, बहुत ही जबरदस्त, अपना लिपिड टेस्ट जरूर कराएं। एक डॉक्टर सरीन की किताब है, वो आई भी अभी लल्लन टॉप में, उनका इंटरव्यू बहुत बढ़िया था। उनकी किताब मैंने अभी यहाँ पे बहुत सारी किताबें मंगाई हैं हेल्थ की, चलिए छोड़िए, ठीक है, पांच छह किताबें यहाँ पे रखी हुई हैं, दिखाऊं क्या मैं आपको? तो उसमें डॉक्टर सरीन की भी एक किताब रखी है। तो ये सारी किताबें जो हैं वो मैं पढ़ने वाला हूं, ठीक है। ये जितनी भी आपको किताबें दिख रही हैं ये मैं अपने स्टूडियो में ही रखता रहता हूं, अपनी लाइब्रेरी से निकाल के। तो ये सब किताबें पढ़ के आपके लिए जबरदस्त एक लेक्चर सीरीज में बनाऊंगा, है ना। तो अब तो डॉक्टर सरीन की किताब ओन योर हेल्थ बहुत बढ़िया है। तो लिपिड टेस्ट अपना जरूर करवाएं, लिपिड प्रोफाइल टेस्ट बहुत ज्यादा जरूरी है भाई। लिवर को तो आपको बताता ही है, साथ ही साथ आपके कोलेस्ट्रॉल को बताता है। H D L, L D L, lipoprotein, high density lipoprotein, lipo मतलब क्या होता है, फैट, प्रोटीन तो आप समझ ही गए। और एचडीएल एक अच्छा कोलेस्ट्रॉल होता है, एलडीएल जो है वो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है। एचडीएल क्या करता है, जो वेस्ट है, जो फालतू चीजें हैं, उसको वो लिवर से ले जाता है, खत्म करता है। और एलडीएल जो है वो, वो नहीं, सॉरी, उसको वापस लेके आता है, उल्टा बोल दिया मैंने। एलडीएल जो है वो फालतू चीजों को ले जाता है, ठीक है ना। मतलब जैसे जब अब जैसे फालतू आप फालतू चीजें खा रहे हैं, फैट है, तो एलडीएल क्या करेगा, एलडीएल का काम ही होता है ट्रांसपोर्ट करता है, लेकिन एचडीएल फालतू चीजों को वापस लिवर में लेके आता है, लिवर को खत्म करता है। तो कहते हैं ना कि एचडीएल की मात्रा अच्छी होनी चाहिए, एलडीएल की मात्रा, लेकिन सबसे जरूरी इसमें आता है triglyceride. Triglyceride is the most important thing.
तो ये इस पे जरूर ध्यान देना, ठीक है। आमतौर पे 150 से कम होना चाहिए, उससे ज्यादा है। सबसे खतरनाक चीज यही होती है, बेसिकली पार्टिकल पे डिपेंड करता है, तो ये चीज है। तो इसको बेसिकली स्टैटिन्स कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करने की दवाई होती है, है ना, तो इसकी वजह से भी दिक्कत हो सकता है। साथ ही साथ फिर, अ, 30 से 40% में मैलिग्नेंसी भी हमको देखने को मिलती है, तो माइट बी पॉसिबल ये भी रीजन है। तो जैसा कि हमने बताया कि 1 लाख में 2-3 ही लोगों को होती है, तो it is the rarest of the rare disease, और जिसको होगी उसकी अब क्या पता थोड़ी किस्मत खराब, तो ये सारी चीजें हैं। तो ये आपकी पूरी बॉडी को भी जो है वो अफेक्ट कर सकती है, आपको ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो सकती है, रैशेस डेवलप हो सकते हैं, मसल में वीकनेस हो सकती है, दिक्कत मतलब आप पूरे धब्बे धब्बे आपकी बॉडी पे, आपके हाथ हो गए, आपके पैर हो गए, यहां सब हो सकता है। लंग्स में प्रॉब्लम हो सकती है, इनडायरेक्ट कॉज होता है ये। आपके कार्डियोवैस्कुलर, आपके हार्ट में दिक्कत हो सकती है। तो ये है, अगर, अगर मान लीजिए कि अगर ऐसा हो तो आप फटाक से डॉक्टर को कंसल्ट करें। अच्छा, मेडिकेशन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे दीते, दी, भाई देखिए दी जाती है, मेडिकेशन दी जाती है, लेकिन इमरजेंसी सिचुएशन होती है, आपको हॉस्पिटल, तुरंत हॉस्पिटल में आपको भर्ती कराया जाता है और पेशेंट्स जो हैं उनको एंजाइम दिया जाता है सीपी के उस तरीके से, ताकि ऑटो इम्यून कॉज को खत्म किया जा सके। क्योर अभी तक डर्मेटो, इस बीमारी का जो है वो अभी तक नहीं मिला है। बाकी ये देख सकते हैं, ये सारे ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं और ये सारी दवाइयां जो है वो दी जाती हैं। बाकी रेस्ट डेफिनेटली ये तो हम घर पे ही कर सकते हैं, और सन एक्सपोजर को थोड़ा सा अवॉइड किया जाता है ताकि सिचुएशन खराब ना हो। सनस्क्रीन को भी, फोटो प्रोटेक्टिव क्लोथिंग जो है, क्योंकि अल्ट्रावायलेट रेज होती है ना, तो वो डेंजरस और ज्यादा इस चीज को बढ़ा देती है, क्योंकि डायरेक्ट आपकी स्किन को वो इफेक्ट करता है। तो ये लेक्चर था, तो वही एडिमा नहीं था इनको, बहुत अनफॉर्चुनेट है। भगवान आत्मा को शांति दे, परिवार को ताकत दे। बाकी खुश रहे, पढ़ते रहे। This is Siddhant Agnihotri signing off.